हेलो एंड वेलकम. आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूज़फुल चैप्टर पढ़ने वाले हैं। चैप्टर का टाइटल है how yoga heals. जैसा कि टाइटल से ही पता चल रहा है कि इस चैप्टर में हम ये पढ़ने वाले हैं कि योगा कैसे हील करता है अपनी बॉडी को। देखिए, जनरली हम सबको पता है कि योगा करने से बहुत फ़ायदे होते हैं और आजकल काफ़ी अवेयरनेस इसके बारे में पूरी दुनिया में फैल रही है। In fact international yoga day भी मनाया जाने लगा है पूरी दुनिया में। लेकिन इस चैप्टर में एक बात लिखी है तिमोथी बर्गिन ने, जो इसके राइटर हैं। वो कहते हैं कि जो योगा का इंस्ट्रक्शन देते हैं और जो मेडिकल प्रैक्टिशनर हैं, उनमें से 90 परसेंट लोगों को तो पता ही नहीं है कि योगा बॉडी पर कैसे काम करता है। यानी योगा करने से बॉडी में ऐसा क्या हो जाता है जिससे बीमारियाँ ठीक हो जाती हैं। हालांकि सब ये जानते हैं कि योगा सबके लिए अच्छा है। तो इस चैप्टर में हम साइंटिफिक रीजंस जानने वाले हैं। इनफैक्ट हम अपनी बॉडी के बारे में ज़्यादा जानने वाले हैं इस चैप्टर में, और इसीलिए मैंने शुरुआत में ही कहा कि ये बहुत ही यूज़फुल चैप्टर है। एज अ स्टूडेंट नहीं, एक नॉर्मल कॉमन पर्सन को भी पता होना चाहिए कि उसकी बॉडी कैसे फंक्शन करती है। तो आइए जानते हैं इस चैप्टर में क्या-क्या बातें लिखी हुई हैं। लेकिन अब बात करूँ मैं स्टूडेंट्स की, तो इस चैप्टर में कुछ ऐसे साइंटिफिक फैक्ट्स हैं जो स्टूडेंट्स को अक्सर थोड़े से परेशान कर देते हैं, क्योंकि इस चैप्टर में एक बायोलॉजिकल एस्पेक्ट है। तो पहले हम उसको क्लियर कर लेते हैं। अगर वो समझ में आ जाए तो ये चैप्टर बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा और बहुत मज़ेदार लगेगा और ऐसा लगेगा कि इस चीज़ को तो हमें ज़िंदगी भर याद रखना चाहिए। तो चलिए देखते हैं वो क्या दो चीज़ें हैं। इस चैप्टर में दो टर्म्स यूज़ हुई हैं। एक तो है एक तो है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और एक है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। ये दोनों ही हमारी बॉडी में दो सिस्टम्स होते हैं, नर्वस सिस्टम्स का हिस्सा होते हैं। अब इनके क्या-क्या काम होते हैं, इनको अनुकंपी और इसको परानुकंपी संवेदी तंत्र कहते हैं। तो देखिए, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या होता है, इसको फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स भी कहते हैं। फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स भी कहते हैं और इसको रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स भी कहते हैं, रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स। तो अब ध्यान से समझिएगा कि ये दोनों क्या काम करते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि जब हमें अचानक डर लगता है, हम जब रोते हैं, जब हमें स्ट्रेस फील होती है, तो एक तरह की सेंसेशन होती है हमारी बॉडी में, यानी हमारी बॉडी अलग तरीके से रिएक्ट करती है। वो क्यों करती है, वो किस तरह की सेंसेशन होती है, वो इस सिस्टम के एक्टिवेट होने की सेंसेशन होती है। यानी अक्सर आप नोट कीजिएगा, हम जब रोते हैं, उदास होते हैं, टेंशन में होते हैं, अचानक हमें डर लगता है, अचानक हमें कोई चीज़ ऐसे इफ़ेक्ट करती है, तो हमारी बॉडी में एक सेंसेशन होती है। वो सेंसेशन क्यों होती है? क्योंकि अचानक ये सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और इस सिस्टम के एक्टिवेट होने की वजह से ही हमें अलग-अलग तरह की स्ट्रेस महसूस होती है, यानी तनाव महसूस होता है, भले वो मानसिक तनाव हो, शारीरिक तनाव हो, किसी भी तरह का तनाव, स्ट्रेस हमारी बॉडी में इस सिस्टम के एक्टिव हो जाने से होता है। फिर इसके रिजल्ट में जैसे कि हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है, हमें पसीने आने लगते हैं, हमारी सांस फूल जाती है, बीपी हाई हो जाता है। तो ये जो नॉर्मल चीज़ें होती हैं ना हर एक इंसान के साथ, वो क्यों होती है? क्योंकि हमारी बॉडी में एक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम नाम की चीज़ होती है जो एक्टिवेट हो जाती है। अब नेचुरली हमारी बॉडी में इसका एकदम काउंटर पार्ट, ये कहें कि दुश्मन होता है, ये मान लीजिए। अब ये क्या काम करता है? ये सिस्टम यानी पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इस सिस्टम को डीएक्टिवेट करने की कोशिश करता है और अपनी बॉडी को रिलैक्स करता है। इसीलिए इसको क्या कहते हैं? रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स करते हैं। जैसे कि हम जब एंजॉय कर रहे होते हैं, हंस रहे होते हैं, एंटरटेन हो रहे होते हैं, खेल रहे होते हैं, तब हम बहुत ही रिलैक्स फील करते हैं, बहुत ही आनंद महसूस करते हैं। तो जब भी इस तरह की एक्टिविटीज़ हम करते हैं, जब एकदम रिलैक्स होते हैं, तब हमारी बॉडी में ये पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। और जनरली हमारी बॉडी में क्या रहता है, यही सिस्टम एक्टिवेटेड रहता है। ये सिस्टम तो कभी-कभी एक्टिवेट होता है। जैसे कि इस वक्त आप बैठे हो, आराम से बैठे हो, इजी फील कर रहे हो, इस वक्त आपके बॉडी में ये पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेटेड है। अचानक किसी भी तरह की कोई थ्रेट आएगी ना, तो झट से आपकी बॉडी में ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा। बस यही दो चीज़ें हैं जिनके बेसिस पर ये पूरा चैप्टर आपको एक्सप्लेन किया गया है कि योगा इन पर कैसे असर करता है और ये दोनों सिस्टम्स को एक्टिवेट और डीएक्टिवेट कैसे योगा के थ्रू किया जा सकता है और इनका एक्टिवेट और डीएक्टिवेट होना इन दोनों सिस्टम्स का हमारी बॉडी पर कितना इफेक्ट डालता है। ठीक है, तो हम इसको अब बहुत अच्छे से पॉइंट्स के थ्रू समझते हैं। तो देखिए, इस चैप्टर की शुरुआत में एक बात कही गई है कि it has become a common knowledge that yoga is good for you. ये तो सब जानते हैं कि योगा हमारे लिए फ़ायदेमंद है, but very few know how. बहुत कम लोग जानते हैं कि कैसे। एक थेरेपी बन चुका है योगा आजकल कई बीमारियों के लिए, जैसे कि कैंसर, इनफर्टिलिटी यानी बांझपन, लंग डिजीज़ यानी फेफड़ों से संबंधित किसी भी तरह की बीमारी, इंसोम्निया अनिद्रा नींद नहीं आने की बीमारी, मल्टीपल स्क्लेरोसिस हमारे स्नायु तंत्र से संबंधित अलग-अलग तरह की बीमारियां, high blood pressure, Parkinson's disease, देखा होगा बड़े बुजुर्गों के हाथ पैर ऐसे कांपने लग जाते हैं तो वो वाइब्रेशन की बीमारी को पार्किंसंस डिजीज़ कहते हैं, जॉइंट पेन, इन सब बीमारियों के लिए योगा आज एक थेरेपी बन चुका है।
लेकिन हमें एक बात का पता होना चाहिए और एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है कि 90% ऑफ इलनेस, ये बीमारियां और भी बहुत सारी बीमारियां, इनमें से 90% का संबंध सीधा-सीधा किससे है? स्ट्रेस से, तनाव से। 90% ऑफ इलनेस इज स्ट्रेस रिलेटेड, ये ध्यान में रखिए। तो अगर हम ये समझ जाएं कि स्ट्रेस होता क्यों है और उसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, तो हम कभी बीमार होंगे ही नहीं। और यही इस चैप्टर में आगे समझाया हुआ है। तो अब स्ट्रेस क्यों होता है उसको समझने के लिए हमें पता होना चाहिए कि हमारी बॉडी में एक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम नाम की चीज़ होती है। हमें जिस तरह का भी स्ट्रेस फील होता है वो सब कुछ इस सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का ही प्रोडक्ट होता है। यानी शरीर में हर तरह का तनाव जो अचानक हमें महसूस होता है वो इस सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के एक्टिवेट होने से होता है। Stress is the product of fight और फ्लाइट रिस्पॉन्स और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। इसके दो नाम होते हैं, जैसा कि हमने पहले भी जाना। अब अलग-अलग तरह की स्ट्रेस, जैसे सर्ज इन हार्ट रेट, अचानक दिल की धड़कन बढ़ जाना, कार्डियक आउटपुट यानी हृदय से संबंधित किसी भी तरह की कोई बीमारी हो जाना, high blood pressure, shallow breathing यानी सांस नहीं आना या धीरे-धीरे आने लगना, टेंसिंग मसल्स यानी हमारी मांसपेशियों में तनाव आ जाना, मेटाबॉलिज्म, शरीर में एक रस प्रक्रिया होती है यानी हम जो भी खाते हैं उसका रस बनता है, हमारी बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक पहुंचता है, वो प्रभावित हो जाती है। स्वेटिंग यानी पसीने आना, ये अलग-अलग तरह की स्ट्रेस हैं। ये क्यों होती है, अचानक कैसे हो जाती है? ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए होती है कि किसी ना किसी थ्रेट की वजह से या किसी ना किसी वजह से हमारी बॉडी में ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। अब जब ये एक्टिवेट हो जाता है तो उससे हमारी बॉडी पे क्या फ़र्क पड़ता है, ये तो लक्षण है, इसका सबसे बड़ा फ़र्क पड़ता है ये shuts down the sympathetic nervous system shuts down digestion, elimination. हमारी पाचन प्रक्रिया को बहुत भयंकर रूप से प्रभावित करता है ये सिस्टम। और हमारा तो जीवन ही पाचन प्रक्रिया पे निर्भर करता है, जो खाते हैं उसी से हमारा जीवन चलता है। तो डाइजेशन ही शट डाउन हो जाता है, इसीलिए बीमारियां आती हैं। एलिमिनेशन रुक जाता है, यानी निष्कासन प्रक्रिया शरीर की रुक जाती है, यानी अलग-अलग चीज़ों को निकाल देने की प्रक्रिया। और रिड्यूसेस ब्लड फ्लो, ये सबसे बड़ा खतरनाक फ़र्क पड़ता है इस सिस्टम के एक्टिवेट होने का हमारी बॉडी के ऊपर। सोचिए, ब्लड फ्लो को रिड्यूस कर देना। हम सब जानते हैं कि हमारी बॉडी के हर पार्ट तक ब्लड का फ्री फ्लो होना बहुत ज़रूरी है, और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम क्या करता है, उस ब्लड फ्लो को रिड्यूस कर देता है। इसीलिए हमें कोशिश करनी चाहिए कि हमारी बॉडी में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ज़्यादा देर तक एक्टिवेट ना रह जाए। अगर ये ज़्यादा देर तक एक्टिवेट रह गया तो फिर स्ट्रेस होगी, स्ट्रेस से हम डिप्रेशन में चले जाएंगे और भी बहुत सारी बीमारियां हमें हो जाएंगी। तो पहली चीज़ क्लियर हो गई।
अब देखिए, क्या ये सिस्टम एक्टिवेट होना ही नहीं चाहिए? अगर ये इतनी ही बुरी चीज़ है तो फिर इसको एक्टिवेट ही क्यों होना चाहिए, है ना? तो देखिए, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि short term stress is good. हमारी बॉडी के लिए थोड़े समय के लिए जो स्ट्रेस आती है वो सही भी होती है, क्योंकि ये सिस्टम है ना हमें बचाता भी है। कभी-कभी किसी भी तरह की एनवायरमेंटल थ्रेट आती है, यानी हम गर्मी में धूप में चल रहे होते हैं, तो हमारी बॉडी अंदर से इंस्ट्रक्शन देती है ना कि बहुत देर हो गई है धूप में, अब छाँव ले लो। हम जब प्यास लगने लग जाती है, हम बहुत ज़्यादा प्यासे हो जाते हैं, तो बॉडी के अंदर से देखो इंस्ट्रक्शंस आते हैं कि अभी पानी पी लो। तो ये सारे काम जो है ना, ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के होते हैं, यानी ये हमें इंस्ट्रक्शन देता है कि भाई अब ये खतरनाक चीज़ आ गई है, अब आपकी बॉडी में स्ट्रेस आ गई है। तो ये है ना, इसीलिए इसको फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स कहते हैं। किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है, सिचुएशन क्रिएट होती है, तो या तो ये फाइट कर लेता है उससे या फ्लाइट हो जाता है, यानी भाग जाता है। जब ये फाइट कर लेता है तो हम नॉर्मल रह जाते हैं, कोई बीमारी नहीं होती। लेकिन ये सिस्टम एक्टिवेट होने के बाद में लंबे समय तक एक्टिवेट रह जाए तो ये फ्लाइट ही करेगा, क्योंकि हमारी बॉडी तैयार ही नहीं होगी किसी चीज़ से लड़ने के लिए, बीमारी से लड़ने के लिए, तो ये भाग जाएगा। दैट मीन्स कि हमारी बॉडी की इम्यूनिटी खत्म हो जाएगी, जिससे हम बीमार हो जाते हैं। तो ये है ना फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स इसीलिए कहलाता है क्योंकि या तो ये किसी बीमारी से लड़ लेता है या उससे भाग जाता है। लड़ लेता है तो हम ठीक रह जाते हैं और ये भाग जाता है तो हम बीमार हो जाते हैं। इसीलिए कहा है कि short term stress is good. ये सिस्टम कभी-कभी एक्टिवेट होकर हमें इंस्ट्रक्शंस देता है, हमें बचाता है। लेकिन long term stress causes high level of cortisol. लेकिन लॉन्ग टर्म स्ट्रेस जो होती है वो हार्मफुल होती है, ये हम सब जानते हैं। अच्छा, लॉन्ग टर्म स्ट्रेस क्यों हार्मफुल होती है, इसके पीछे का साइंटिफिक रीजन क्या है, तो समझिएगा। लॉन्ग टर्म स्ट्रेस के कारण हमारी बॉडी में एक कॉर्टिसोल नाम का हार्मोन होता है, वो बढ़ जाता है। अब कॉर्टिसोल हार्मोन से रिलेटेड अपना क्वेश्चन भी है, ध्यान दीजिएगा कि कॉर्टिसोल हार्मोन के बढ़ने से हमारी बॉडी पे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो देखिएगा, कॉर्टिसोल के बढ़ जाने से एक तो हमारा इम्यून सिस्टम सप्रेस हो जाता है, यानी इसमें गिरावट आ जाती है, इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है। कॉजेज स्लीप डिस्टर्बेंसेस, कॉर्टिसोल के बढ़ने से हमें नींद नहीं आती। लॉस ऑफ एपेटाइट, एपेटाइट यानी हंगर, हमें भूख लगनी बंद हो जाती है कॉर्टिसोल के बढ़ने से। और कॉर्टिसोल के बढ़ने से ये तीन चीज़ें बढ़ जाती है। देखो, एक तो कोलेस्ट्रॉल हमारी बॉडी का यानी चर्बी बढ़ जाती है, ट्राइग्लिसराइड नाम का एक वसा होता है, फैट होता है, वो हमारी बॉडी में बढ़ जाता है। और ज़्यादातर हार्ट अटैक आने का कारण है ना, यही एक ऐसी चीज़ है जिसके बढ़ जाने से इंसान को हार्ट अटैक आता है। हार्ट रेट बढ़ जाती है, ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। तो ये सारे के सारे क्यों होते हैं? क्योंकि कॉर्टिसोल बढ़ जाता है। और कॉर्टिसोल क्यों बढ़ता है? क्योंकि स्ट्रेस लंबे टाइम तक रह जाती है। और स्ट्रेस लंबे टाइम तक क्यों रहती है? क्योंकि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ज़्यादा देर तक एक्टिवेट रह जाता है। ठीक है, तो सारी चीज़ें इसी से जुड़ी हुई हैं। अब आगे पढ़ो। अब नेचुरली इसका काउंटर बैलेंस बनाने के लिए हमारी बॉडी में एक और सिस्टम होता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को हम रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये सिस्टम जब एक्टिवेट होता है ना तो ये अपने आप डीएक्टिवेट हो जाता है। पहले इसको समझते हैं। Parasympathetic activates when stress ends. जब हमारी बॉडी में तनाव खत्म हो जाता है तो ये अपने आप क्या हो जाता है, एक्टिवेट हो जाता है। अब इसके एक्टिवेट होने से क्या होता है, क्या फ़र्क पड़ता है, देखो अब ये सिस्टम जैसे ही एक्टिवेट होता है ना, हमारी बॉडी में कई चीज़ों को ये लोअर कर देता है, दैट मीन्स कम कर देता है। जैसे ब्लड प्रेशर को कम कर देता है, हार्ट रेट को जो नॉर्मलाइज कर देता है यानी जो बढ़ गई थी उसको कम कर देता है, रेस्पिरेशन यानी सांस जो या तो धीरे आ रही थी या तेज़ी से आने लगती है उसको ये नॉर्मल कर देता है। कहने का मतलब जो चीज़ें हमने यहाँ पढ़ी, जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की वजह से बढ़ी या जो बिगड़ गई, उनको ये ठीक कर देता है। जैसे कि यहाँ पर हमने पढ़ा डाइजेशन, एलिमिनेशन, ब्लड फ्लो को ये ख़राब कर देता है। यहाँ पर ये मेंटेन कर देता है डाइजेशन को, ये मेंटेन कर देता है एलिमिनेशन को, और ये मेंटेन कर देता है हमारी बॉडी में ब्लड फ्लो को। तो कहने का मतलब ये है, ओवरऑल आपको समझ में आ जाना चाहिए कि हमारी बॉडी में सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम ज़्यादा देर तक एक्टिवेट नहीं रहना चाहिए। हमेशा हमारी बॉडी में क्या एक्टिवेट रहना चाहिए, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट रहना चाहिए, क्योंकि इस सिस्टम के एक्टिवेट रहने से हमारी बॉडी में ब्लड फ्लो बहुत ही अच्छे से होता है। अब ब्लड फ्लो के बारे में एक अलग से बात बताई हुई है इस चैप्टर में जो हमें याद रखनी चाहिए कि free blood flow in digestive, reproductive, glandular and immune system. हमारी बॉडी में ये चार तरह के बहुत ही इंपॉर्टेंट सिस्टम्स होते हैं, digestive system, reproductive system, glandular system और इम्यून सिस्टम। मतलब डाइजेस्टिव यानी हमारा पाचन तंत्र, रिप्रोडक्टिव यानी हमारा जनन तंत्र, ग्लैंडुलर यानी हमारी जितनी भी ग्रंथियां हैं हमारी बॉडी में, है ना, वो जितनी भी ग्रंथियों का तंत्र है, और इम्यून सिस्टम यानी हमारा प्रतिरक्षा तंत्र। ये जितने भी चारों तरह के सिस्टम होते हैं, इन सभी में ब्लड का फ्री फ्लो होना बहुत ज़रूरी है, ब्लड सर्कुलेशन बहुत ज़रूरी है, और ब्लड का फ्लो होना लॉन्ग टर्म हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये क्वेश्चन भी है अपना कि लॉन्ग टर्म हेल्थ के लिए क्या ज़रूरी है, तो लॉन्ग टर्म हेल्थ के लिए इन चारों सिस्टम्स में फ्री ब्लड फ्लो होना बहुत ज़रूरी है, जो सिर्फ और सिर्फ किसकी वजह से हो सकता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम की वजह से हो सकता है। अगर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट रहेगा तो ब्लड फ्लो रुक जाएगा या धीरे हो पड़ जाएगा या किसी ना किसी तरह का उसमें कोई इफेक्ट पड़ जाएगा। लेकिन पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के एक्टिवेट होने से हमारी बॉडी में हीलिंग एबिलिटीज़ बढ़ जाती है। अब, अब तक योगा की तो बात आई ही नहीं इसमें। तो देखिए सबसे बड़ी बात क्या है कि yoga activates parasympathetic nervous system. मैंने शॉर्ट में लिखा है यहाँ पे P N S means parasympathetic nervous system. Yoga करने से पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है। हम जब सांस लेते हैं, छोड़ते हैं, बॉडी को ट्विस्ट करते हैं, इन्वर्ट करते हैं, यानी जो कुछ भी हम योगा में करते हैं उससे हमारी बॉडी में पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है। और जब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है तो क्या होता है हमारी बॉडी में, देखो डिक्रीजेज कॉर्टिसोल, जो कॉर्टिसोल बढ़ जाता है स्ट्रेस की वजह से वो कम हो जाता है। Lessens intensity of S N S, S N S मतलब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की इंटेंसिटी को लेसन यानी ये कम कर देता है, यानी असर को कम कर देता है। इम्प्रूव्स हीलिंग एबिलिटीज, हमारी बॉडी में है ना इनहेरेंट हीलिंग एबिलिटीज होती हैं, यानी जन्म से ही बीमारियों से लड़ने की क्षमता हमारी बॉडी में होती है। योगा उन हीलिंग एबिलिटीज़ को इम्प्रूव कर देता है। एनहेंसेस ब्लड फ्लो, इससे हमारी बॉडी में ब्लड फ्लो और होने लगता है योगा करने से। एक्टिवेट्स लिम्फेटिक सिस्टम, योगा हमारी बॉडी में लिम्फेटिक सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है। अब लिम्फेटिक सिस्टम क्या होता है? इम्यून सिस्टम का वो हिस्सा जो हमारी बॉडी में गए हुए वायरसेस, अलग-अलग तरह के जो टॉक्सिन्स होते हैं, यानी अलग-अलग तरीके के विषैले पदार्थ, उन सबको लड़कर ख़त्म करने का काम लिम्फेटिक सिस्टम करता है। तो योगा लिम्फेटिक सिस्टम को एक्टिवेट कर देता है। Improves muscle power, yoga muscle power को बढ़ाता है। Develops self awareness and discipline, ये एक बहुत बड़ा फ़ायदा करता है योगा। योगा करने से हमारे अंदर सेल्फ अवेयरनेस यानी खुद के प्रति चेतना बढ़ती है, और डिसिप्लिन यानी शारीरिक जो डिसिप्लिन होता है, अनुशासन, उसको डेवलप करता है यानी विकसित करता है। और पॉजिटिव बिहेवियर मॉडिफिकेशन, योगा करने से इंसान का बिहेवियर, एटीट्यूड पॉजिटिव हो जाता है, यानी लाइफ की हर किसी सर्कमस्टेंस में इंसान पॉजिटिव रहता है, ये योगा करने से होता है। अब ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का कि योगा करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। बस यही सारी चीज़ें हैं, इन चीज़ों को आप एक्सप्लेन कर दो अलग-अलग सेंटेंसेस में, ये आपका Long Answer Type क्वेश्चन बन जाएगा। 2019 के पेपर में यही क्वेश्चन आया था कि योगा करने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो ये सारे फ़ायदे होते हैं योगा करने से। और साइंटिफिक रीजंस आपके पास में है कि क्या सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, क्या पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, और योगा का इन पर क्या असर पड़ता है। योगा करने से सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम नॉर्मल हो जाता है और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। आप ट्राई करके भी देख सकते हैं, जब आप स्ट्रेस में हो तो अक्सर आपने सुना होगा लोग कहते हैं कि just breathe, take a long breath, यानी एक लंबी सांस लो। तो वो लंबी सांस लेने से क्या होता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम की इंटेंसिटी कम होती है, जिसकी वजह से हमें थोड़ा सा रिलैक्स फील होता है, ठीक है ना। तो ओवरऑल यही चैप्टर था जिसमें ये आपको साइंटिफिक रीजंस के साथ और फैक्ट्स के साथ बताया गया कि योगा करने से क्या फ़ायदे होते हैं और कैसे फ़ायदे हो जाते हैं और हमारी बॉडी में क्या-क्या सिस्टम्स होते हैं और कैसे-कैसे काम करते हैं। आई होप आपको ये सारी बातें अच्छे से समझ में आई होंगी। फिर भी पर्टिकुलर किसी भी चीज़ को आपको पूछना हो तो डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन आंसर्स की ओर, और क्वेश्चन आंसर्स में एग्जैक्टली यही वर्ड्स और यही बातें हम रिपीट करने वाले हैं, लेकिन फिर भी आप एक बार इसको नोट कर लीजिए और एक बार पढ़ लीजिए, वही आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। Alright, let's move on to the question answers and here they are.
Question number one, for what diseases can yoga be a therapy? Yoga किन किन बीमारियों के लिए थेरेपी यानी उपचार बन सकता है? तो देखिए, yoga can be a therapy for the diseases like cancer, infertility यानी बांझपन, इंसोम्निया यानी अनिद्रा, लंग डिजीज फेफड़ों से संबंधित बीमारी, मल्टीपल स्क्लेरोसिस यानी स्नायु तंत्र से संबंधित कई बीमारियां, पार्किंसंस डिजीज यानी कंपन की बीमारी, हाई ब्लड प्रेशर यानी उच्च रक्तचाप एंड जॉइंट पेन यानी जोड़ों का दर्द, इन सब के लिए। Question number two, which diseases are caused by stress? इसके बाद में फोर्थ क्वेश्चन भी सेम है कि write the main hazards of stress. तो देखिए, अ मेडिकल रिसर्च शोज और एस्टिमेट्स दैट, यानी एक चिकित्सकीय शोध ये दर्शाता है या अनुमान लगाता है कि about 90% diseases are stress related, 90% बीमारियां तनाव से संबंधित होती हैं। स्ट्रेस इज वेरी हार्मफुल, यह बहुत नुकसानदायक है। It causes high blood pressure, surge in heart rate, depression, anxiety, diabetes mellitus, tension in muscles etcetera, यानी हृदय की धड़कन बढ़ना, डिप्रेशन यानी अवसाद, एंजाइटी यानी चिंता, डायबिटीज यानी मधुमेह, टेंशन इन मसल्स यानी मांसपेशियों में तनाव। Question number three, question number three, what is the reaction of our body in the fight और फ्लाइट सिस्टम? तो देखिए, the sympathetic nervous system is called the fight और फ्लाइट रिस्पॉन्स या सिस्टम, यानी सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम अनुकंपी संवेदी तंत्र को ही हम फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स या सिस्टम कहते हैं। व्हेन इट गेट्स एक्टिवेटेड, और जब यह सक्रिय हो जाता है, इट कॉजेज स्ट्रेस, तो इससे तनाव उत्पन्न होता है, and different reactions in our body, और हमारी बॉडी अलग-अलग तरीके से प्रतिक्रियाएं देती हैं, जैसे कि सर्ज इन हार्ट रेट, हृदय की धड़कन बढ़ना, कार्डियक आउटपुट यानी हृदय संबंधी कोई समस्या, हाई ब्लड प्रेशर, उच्च रक्तचाप, शैलो ब्रीदिंग यानी सांस धीरे-धीरे आने लगना, स्वेटिंग यानी पसीने आना इत्यादि। Question number five, why is cortisol good for our body? तो देखिए, cortisol is a hormone.
At normal levels it is good for our body, यानी सामान्य स्तर पे हमारे लिए कॉर्टिसोल अच्छा होता है। It helps in maintaining body active and healthy, ये शरीर को सक्रिय और स्वस्थ रखता है। It also regulates our metabolism and blood pressure, ये दो बातें याद रखिएगा। मेटाबॉलिज्म यानी उपापचयी क्रियाओं को नियंत्रित करता है और ब्लड प्रेशर यानी रक्तचाप को भी नियंत्रित करता है। उसके बाद ठीक अगले क्वेश्चन में कॉर्टिसोल के नुकसान पूछे हैं, तो देखिए high level of cortisol is very harmful for our body, यानी कॉर्टिसोल का उच्च स्तर हमारे शरीर के लिए नुकसानदायक होता है। इट सप्रेसेस इम्यून सिस्टम, यह प्रतिरक्षा तंत्र को कमजोर कर देता है। कॉजेज स्लीप डिस्टर्बेंसेज, नींद नहीं आती, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख नहीं लगती। It increases cholesterol and triglyceride level, यह चर्बी और वसा के स्तर को बढ़ा देता है, which is a risk factor for heart attack, जिससे दिल का दौरा पड़ने का जोखिम बढ़ जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन है कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को एक्टिवेट कैसे किया जा सकता है। तो देखिए, the parasympathetic nervous system becomes activated when stress ends, यानी जब तनाव खत्म होता है तो ये अपने आप एक्टिव हो जाता है। But it can be consciously activated, लेकिन इसको हम जानबूझकर भी एक्टिवेट कर सकते हैं बाय डीपनिंग ब्रेथ, यानी सांस को गहरा लेकर, रिलैक्सिंग मसल्स, हमारी मांसपेशियों को आराम देकर। In other words we can activate by doing yoga, हम योगा करके इसको एक्टिवेट कर सकते हैं। एट्थ क्वेश्चन है, what is the result of rest and renew in our body. तो आपको पता होना चाहिए कि रेस्ट और रिन्यू पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को ही कहते हैं, जिसे हम रिलैक्सेशन रिस्पॉन्स भी कहते हैं। तो देखिए, in this stage the body tries to heal itself, शरीर अपने आप को स्वस्थ करता है इस स्टेज में। It lowers the blood pressure, heart rate and respiration, यानी रक्तचाप को कम करता है, हार्ट रेट को नॉर्मल कर देता है, रेस्पिरेशन यानी सांस लेने की गति को नॉर्मल कर देता है। इट मेंटेन्स द डाइजेशन, हमारे पाचन तंत्र को नियंत्रित करता है, एलिमिनेशन निष्कासन को नियंत्रित करता है, and blood circulation in our body, और हमारे शरीर में रक्त के संचरण को ये नॉर्मल कर देता है। Question number nine, what is important for the promotion of long term health. हमने समरी में अच्छे से जाना था कि फ्री सर्कुलेशन ऑफ ब्लड यानी रक्त का सही तरह से मुक्त रूप से संचरण होना सबसे ज्यादा जरूरी होता है हमारे चार तरह के सिस्टम्स में, digestive system, reproductive system, glandular system और इम्यून सिस्टम। ये चार इसमें आपको लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में main components of yoga practice बताने हैं। तो तीन मेन कंपोनेंट्स होते हैं, योगासनास, प्राणायाम और मेडिटेशन। तो देखिए, the yoga asanas includes inverting, twisting and compressing our body, यानी योगासना में हमारे शरीर को इन्वर्टिंग यानी उल्टा करना, ट्विस्ट यानी टेढ़ा मेढ़ा करना और कंप्रेसिंग यानी थोड़ा दबाना।
Pranayama includes long and deep breathing. प्राणायाम में लंबी और गहरी सांस लेना और meditation includes concentration of mind यानी ध्यान लगाना। Question number 11, what does the practice of yoga encourage? Yoga की प्रैक्टिस किस चीज को प्रोत्साहित करती है? तो सिंपल सी बात है, एक हेल्दियर लाइफस्टाइल को यानी स्वस्थ जीवन को। और इसके अलावा क्या डेवलप करती है, ये ध्यान दीजिएगा, तीन चीजें, एक तो सेल्फ अवेयरनेस, दूसरा डिसिप्लिन और तीसरा पॉजिटिव एटीट्यूड। इसके अलावा स्ट्रेस दूर होती है और रिलैक्सेशन मिलता है। फिर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस में फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए, इसलिए इसको आप जरूर प्रिपेयर कीजिएगा। फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन में बात एक ही पूछी है, relationship between stress and disease, और दूसरा क्वेश्चन है what do you understand by sympathetic nervous system. तो दोनों एक ही बात है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के कारण ही हमें स्ट्रेस फील होती है। तो देखिए, there is a very close relationship between stress and diseases, बहुत गहरा संबंध है। According to a medical research about 90% of illness is caused by stress. 90% बीमारियां तनाव के कारण होती हैं। The health problems like surge in heart rate, high blood pressure, depression, anxiety, insomnia, loss of appetite, some of diabetes mellitus are caused by stress. ये सारी बीमारियां तनाव के कारण होती हैं। Stress is the product of sympathetic nervous system. तनाव सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का ही प्रोडक्ट यानी उत्पाद होती है। It is also called fight और फ्लाइट रिस्पॉन्स, इसको फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स भी कहते हैं। It is activated when we feel some danger और एनी एनवायरमेंटल थ्रेट। किसी भी तरह का हमें अगर कोई थ्रेट यानी खतरा नजर आता है तो ये एक्टिवेट हो जाता है। It results in sudden surge in heart rate, high blood pressure, sweating, breathing problems, tensing of muscles, ये सारे इसके कारण होते हैं। Internally the fight और flight response reduces the blood flow. अंदर ही अंदर हमारे ब्लड फ्लो को ये रिड्यूस कर देता है, कम कर देता है, to the internal organs and shuts down the digestion, और हमारी पाचन क्रिया को ये बंद कर देता है। The stress reaction for short term is good for our body. Stress हमारे शरीर के लिए थोड़े समय के लिए तो ठीक है, but long term stress is very harmful. लंबे समय तक स्ट्रेस हमारे काम की नहीं है, नुकसानदायक है। It affects body's natural maintenance. यह हमारे शरीर के प्राकृतिक रखरखाव की जो योग्यता है उसको प्रभावित करता है। It also affects body's healing abilities. शरीर की उपचारात्मक क्षमताओं को बहुत ही बुरी तरीके से प्रभावित करता है। Yoga removes stress and gives relaxation. और योगा स्ट्रेस को दूर करता है और आराम देता है। It activates the parasympathetic nervous system. Yoga parasympathetic nervous system को एक्टिवेट करता है। It improves the blood flow. Yoga blood flow को ठीक कर देता है to all the internal organs and also improves the healing abilities of our body. और हमारे शरीर की जितनी भी उपचारात्मक क्षमताएं हैं उनको सुधार देता है योगा। फिर क्वेश्चन नंबर 3 जो कि 2019 के बोर्ड एग्जाम में आया था कि योगा के फायदे बताने हैं, तो एग्जैक्टली जो हमने समरी में पढ़े और जो अभी अभी हमने शॉर्ट आंसर्स में प्रिपेयर किए, वही सारे बेनिफिट्स हमने यहाँ पर रिपीट किए हैं। इसको एक बार आप पढ़ लीजिए, आपको इजीली समझ में आ जाएगा। वर्ड्स वही हैं, सेंटेंसेस भी ऑलमोस्ट वही हैं। ओके, सो ये था अपना चैप्टर how yoga heals. मिलते हैं अगले चैप्टर में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।